करेंगे दूजर्ड़ यह लिए देज़गी कि आपके ने फिर इन फिर्भाद है पर आपके अनुवा था नहीं देख लेकिन आप यह कि पिछनी बार्द मेरे क्लास्मेंट नंदिनी उसे बचा लेजिए अलो पोली स्केशन अब बारो इसे कि कि झाल सकते बारो बारो अब अऑो कि झाल सकते अऑो कि लुट आप यूँ तो यूँ अप अज세도 अध् exciting अः ए двух такие हाई हुआ है जाए परीघगर जास खरुद्स करीत को ऩाई चाई gonnaप्स ? वह यहन माध्स नाई Today जाए कि राइडूजी आगे क्या बेटा आने का समय हो गया है इतनी जल्दबाजी क्यों कर रहे हैं मुर्थ का समय हो गया है यह में तो अभी समय है पर उस महान इंसान को देखने के शुब मुर्थ के लिए जल्दबाजी कर रहा हूं अच्छा इस गाओं में कदम रखने पर ही उनकी अच्छाई के बारे में महानता के बारे में सुना था मैंने अब मैं उन्हें आखों से देखना चाहूंगा नमस्ते माली कीजिए बस आशिरवाद दीजिए देरगाई शुमान भाव है ओम सर्वमंगल मांगल श्वे सर्वार्द साधिके शरन्ने त्रम्ब के गावरी नारायनी नमोस्तुते सौसाज्य प्राप्राप्ति हो सदा सुखेरा सुखेरा करके आप आशिरवाद मत दीजिए आपके बच्चे नहीं हैं आप बांज हैं ऐसे में आपका पुत्र प्राप्ति का आशिरवाद देना ठीक नहीं लगता ना बहन जी मा दिमाग खराब है क्या यह किस तरह की बाते कर रही हैं आप आज साहाब और मेम साब यहां के भगवान है इनके बारे में आप ऐसा कैसे बोल सकती है हमें आशिरवाद दीजी मा अंधेरे में क्यों वैठी हो जानकी एई उन्होंने जो कहा उससे दुखी हो क्या उन्होंने जो कहा वो बिल्कुल सच है कोई भी मा अपनी बेटी का भला ही चाहेगी मुझे बांच का इस बात का दुख नहीं है मैं आपको वारिस नहीं दे पा रही हूं इसका दुख है मेरे कारण आपका वन्ष आगे नहीं बढ़ पा रहा है इससे दुखी हूं इसलिए इसलिए आप दूसरी दूसरी शादी कर लीची जानकी तुम बहुत गलत सोच रही हो तुमने कहीं और जन्म लिया फिर अपने घर वालों को छोड़के मंगल सुतर के साथ इस घर में कदम रखा उस मंगल सुतर को छिनने का हख भगवान के पास भी नहीं है पर बच्चे अब बच्चों के लिए मन को मार कर अगर दूसरी शादी कर भी लो तो मैं इंसान के तोर पे मर जा बोलिए पिर से कभी बात नहीं करूंगे बेटा तुमसे मिले शास्त्री जी आये हैं कि नमस्ते नमस्ते बैठिए नहीं ने ठीक है मैं आपसे छूटी सी बात कहने आया हूं बोलिए पूरे गाउं को खुद के बच्चों की तरह खयाल रखने वाले आपके उस भगवान ने बच्चा नहीं दिया मतलब विश्वास नहीं हुआ तो राघव से कहके मैंने आपकी कुंडली मंगवा के देखी शादी के कुछ सालों तक कुंडली में दोश होने के कारण संतान प्राप्ती में देरी हुई है दोश का हल निकलवाएंगे तो आपको संतान की प्राप्ती अवश्य होगी बहुत शुब समाचार आपने सुनाया पंडिची इस शुब समाचार के साथ एक छोटा सा बुरा समाचार भी है और वो क्या है? बच्चे जब छोटे ही रहेंगे तब आप दोनों की मुत्य हो जाएगी ऐसा कुंडली में लिखा है बस इतनी सी बात है हमें कुछ भी हो जाए परवा नहीं मेरी जान की मा बन जाएगी ना बस काफी है उसे कोई भांज कहके नहीं बुलाएगा, हमारे लिए काफी है और कुछ बोलने के ज़रूरत नहीं है कोई भी इंसान अगर बहुत जीता है तो सौ साल जीता है हजार साल नहीं जीता लेकिन वन्श अगर वारिश होगा तो इनसान के उम्र हजार साल की हो जाती है अपने वन्ष को जिन्दा रखने के लिए हम मरने के लिए भी तयार है पंडिजी प्लाइप प्लाइप लिए यीदेगी यह जाता है देख देख नहीं है भैयो, वहां देखिये है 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 एह है पापा पापा पक्री का बच्चा अब अरे देख देखता हूँ अरे बच्चो कहा जा रहे हो अरे बच्चो समझ के समझ के यह को सड़क कैसे नहीं बार करो बचा लिया इसे कितना प्यारा है ना पापा पापा अरे यह क्या हो गया मेटा अच्चो मेटा यह क्या हो गया यह सब क्या हो गया मेरी कुछ में समझ में नहीं आ रहा रहा रो मत बीटी जब तुम इस दुग्या में आओगी तो हम हम बन्मान के पास जाएंगे जिमनत मांगी थी वो मनत पूरी करने वाले हम बन्मान के पास जा रहे हैं अपनी बेहन का ठीक से ख्याल रखना तुम्हारे जैसे भाई बेहन इस दुनिया में कहीं नहीं तुम दुनों एक दूसरे का ख्याल रखना बेटा बेटी आगे खोलो अरे आगे खोलो बेपाब बापा बेटा बेटी बापा आगे खोलो ना कर दो दो कर दो थाँ किस्वाल का बेटी वारे खोलो प्लाक के खोलो प्ला में का रहे हैं भाया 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 लख्ष्वी भाया भाया क्या हुआ रोग यो रही हो मैंचे महंदी पसंद ना भाया शुब्रा जी के खेट में जाकर महंदी का पत्ता ला रहे थी तो पहर में कर्था चुब गया अरे अरे कहा है बताओ ओहो फून आ रहा है तुम फिर कभी महंदी के लिए बाहर मत जाना तो फिर आप गहर में महंदी का पौधा लगाओ कर दो पौधा बाहर मत जाना तो पौधा लगाओ कर दो पौधा बाहर मत जाना तो पौधा लगवा लगाओ कर दो पौधा लगाओ कर दो पौधा लगाओ भाईया, कल कौन सा दुआ हारे जो मेंदी लेगा रहे हो? कल तुम्हारा जनम दिन है ना? और जनम दिन पर मेंदी लगाई जाती है। तुम्हारा जनम दिन ही हमारे घर का सबसे बड़ा तयोहार है। इसलिए मेंदी लगा रहा हूँ। तो फिर हर जनम दिन पर आप मुझे मेंदी लगाना। ठीक है, जरूर लगाऊंगा। लक्ष्मी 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 सुभु चाचा लक्ष्मी को देखा है क्या नहीं बेटा नहीं देखा सीधा चाची लक्ष्मी को देखा सुनो क्या हुआ चाचा लक्ष्मी मिल नहीं रही लक्ष्मी मिल नहीं रही है कहां चली गहीं होगी वह अरे लक्ष्मी अब देखो तो चली गहीं होगी और पर राश्टूस का जनम दिन भी है इसलिए तो मुझे टेंचन हो रही है शेयतान मेरे साथ मजा कर रही है यह अब भी कुछा बताता हूं रोक्ष्मी रहे रूख लक्ष्मी रोक्ष्मी पेरे त्यारे बच्चों आज हमारी लक्ष्मी का सिर्द्धीन ही नहीं राखी का त्योहार भी है मतलब भाई और बेहन का त्योहार है अब भाईया की रक्षा के लिए तुम राकी बंदू नमस्ते साहब बोलिए जो बात है वो बताना चाहिए जी आपकी बहन देवी है जी ऐसी देवी हमारे गाउं में पैदा हुई ये हमारे खुशनसी भी है तारीव छोड़के मुद्दे पे आजाओ भाई बताता हूं जी कल मैं अपने मजदूरों से काम करवा रहा था जी तभी क्या हुआ की अरे सुनो काम होने के बाद खेतों में जाकर कवों को भगाने वाला पुतला लगा देना ठीक है बाली ठीक है दीदी मेरी बेड़ी से धुआ नहीं आ रहा मुझे अच्छे से देख ऐसे रखके ऐसे फूंग जलाया तो यहां वहां से क्यों आ रहा है अरे कौन है वहां रगो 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 अरे कौन करीं रख लगा के भाग रहे हो किसे आग लगा है के लोग रुका रुका है आईसा हुआ था जी तो फिर तुम्हारा क्या हुआ कल शाम को हुआ ये कि जाओ जाओ जाले मज़ा चखा हुआ जाओ हुद इन सigers जाओ कबंदी, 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 कबंदी मेरे मफ्के भढ़ दिये क्लों चाह पूम्छों मेरे मट्के भोड़ दिये और दो मेरे मट्के भोड़ यह हुवा अब तटडड़ तडड़ अब यहां क्यों आय है? अब यहां को शिकायद करने तो नहीं सॉरी बापस आके आर्टी उताती हुआ भाइया आर्टी चाचा है मुझे भी आर्टी भाइया उन्हें भी आर्टी देदू बात बताई तो नहीं ना अगर बताई ना तो पूरे खेत में आग लगा दूंगी तुम्हें भी आग लगा दूंगी भाइया हां बोलो यह भी बहुत पड़ी भगते मेरी ही तरह हां जी हां जी तुमने कुछ कहा मैं पहली समझ चुका हूँ जादा बोलके मेरा बीपी मत बढ़ा छोड़ दो लक्षमी जी भाईया वो लो गनेश चतुर्थी के चंदा के लिए आये हैं अपने हाथों से बहुत कुछ पता चल रहा है गनपती जी गनेश जी पारवती पुत्रा शीव पुत्रा रात को चड़ी उत्री नहीं है क्या हनुमान जी के मंदर में आके गनेश जी को याद कर रहा है अब पागल कहीं के इस सुनामी सुब्व को कुछ पता नहीं है तू समझता है उन्हें और इतने कोई अंतर नहीं है इस अवतार में उनके पीछे पूछ है और उस अवतार में आगे सून है चुपचा प्रात्ना कर स्वामी गनेश अनुमान जी मैं कुछ जादा नहीं पीड़े के लिए एक वाटर साथ में खाने के लिए थोड़ा चाखना इतना ही काफी है स्वामी जी इतना ही काफी है पापी कहीं को मंदिर में लड़की को अधरता है वो भी सुनामी सुब्व के सामने लेगी तो मारो में ढूख दुम एसे खूए गाति तुं छूपरहोंगे पीड़ा उसके बाद फिर भी अकर तुंचूप रही है तुमें ऐसे चूप लेगा आら layer पति कुझे चुएगा इससे तुझे क्या तकलीफ हो रही है तो उसकी बीवियो नहीं तो क्या तुम्हारा मानना करता हूं तु क्या मानीगा भी पंडित आर्थी करो कैसे आज में किसी को कोई इता बारता है क्या हाथ पेर तोड़ जयता है करने जब खेतों में आम दोड़ रहा है परी पाप्रे जाओ जाओ अजित और लोगो के जाओ प्रशोन्च कर洋 प्रोड़ प्रे से सेी बहेयाa बहेया लक्षमी लक्षमी, लक्षमी भाय, लक्षमी को साप ने काट गया बहया लक्षमी लक्षमी लक्ष्मी, लक्ष्मी, शीवा जी जल्दी से बैट को बला कर ला, जल्दी लक्ष्मी, लक्ष्मी, शीवा, जल्दी चौट अधिए, तेरी इतनी हिम्द कि तुन्हे मेरी बहन को काटा, चाचा जी वह, इस गाओं में एक विविस आप नहीं रहना चाहिए उनके बिल तक तोड़ दो नहीं भाईया उसके कोई गलती नहीं मेरी ही गलती है उसे छोड़ दीजे नहीं बहन मैं इसे नहीं छोड़ूँगा मेरे लिए छोड़ दीजे भाईया खत्रा टल गया बेटा जहर पैरों में है इसलिए अगर रात को सोएंगे तो वो जहर सर पे चड़ जाएगा तो आज रात इसे सोने मत देना बस ठीक है बेट जी साहब इस गाउं में किसी पर मुसीबत आती है तो आप ही देखते हैं आपकी बहन पर मुसीबत है तो हमें नीन कैसे आएगी पूरा गाउं जाक कर आपकी बहन को सोने नहीं देगा आज की रात है अ मैं हो आज आट नहीं दिख लेकिन आख्येगा पिछली बार आप फटर से लिख मेरी क्लास्मेंट नंदे नहीं उसे बचा लेजिए आलो पोली स्केशन है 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 हुआ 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 है वाँ हुआ हुआ है वसले मतल परोइज ले कुछ जकल कि लुग से न्हाइए List कि बाद जग ए कि अप पना बाद प्यों आप ए ए ए ए ए ए ए ए कि उननने को बाद पो ड्स stripped कि ए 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 हुआ है चल लेके जाए है चल जा अब बताओ कौन था वो तुम्हारे पीछे क्यों पड़ा था वो मेरा जीजा है तुम्हारे जीजा हाँ छे मही ने पहले पेताजी की मौत के बाद मैं बिलकुल अकेली हो गई थी तब दीदी मुझे अपने घर ले गई थी उन्होंने सोचा कोई अच्छा रिष्टा देखकर उसकी शादी करवा दोंगी नंदीरी तुम्हें अपने बालों में गज्रा लगाने का बड़ा शौक है सुनी काम हुआ के नहीं लड़के वालों ने क्या कहा तुम्हें ये लड़्डू खाने के लिए कहा नंदनी तुम भी खाओ मुँ मीठा करवा रहा है मतलब कोई अच्छी खबर होगी है ना हाँ बहुत अच्छी खबर लाया हूँ पांच लाक दहेज मांगा है उन लोगों ने पांच लाक रुपे इतने पैसे हम कहां से लाएंगे नहीं ला सकते हैं ना इसलिए एक निर्णा लिया है मैंने वो क्य शादी के लिए कोई लड़का नहीं मिल रहा है इसलिए सोच रहा हूँ कि तुम्हारी बेहन का पती मैं ही बन जाता हूँ क्यों मिठाई कड़वी है क्या गले की नीचे नहीं उतर रही है आपकी बतनी तो मैं हूँ फिर अब दूसरी शादी कैसे कर सकते हैं मुझे पता था तू नहीं मानेगी इसलिए तेरे लड़ू में मैंने जहर मिला दिया है थोड़ी देर में तू समशाएं और मैं मंदप में पहुंच जाएं अब दीदी दीदी दी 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 सीने में दर्थ की कारण मौत हुई ऐसा सर्टेफिकेट लेकर पुलीस को भरोसा दिला दिया मेरी शादी हो जाएं यहीं दीदी की आकरी इच्छा थी ऐसा घावलों का भरोसा दिलाया और अब जबरदस्ती मुझसे शादी करने जा रहे हैं इसलिए मैं भाग कर आ गई तुम्हें बचाने वाला हमारा शोख है यह पता चला न तो तुम्हारा जीजा तुम तक पहुंचेगा भी नहीं तुम दरो मत भाईया ऐसी स्थिती में नंदिनी का अके लिए ठीक नहीं है हमारी फैक्टरी में इसे कोई काम दे दीजिए फैक्टरी के ग्वार्टर्स में ठीक है लक्ष्मी बस के लिए भी शुनामी सुब्व को वेट करना पड़ रहा है सीम से बोल कर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर का ट्रांसफर करवा दूगा तब लोगों को पता चलेगा कि सुनामी सुब्व क्या चीज है बताता है हूँ भाईया बस के लिए वेट कर रहा है सुनामी सुब्व को तो इस एरिया का बच्चा बच्चा जानता है भाईया मैं आपका बड़ा फैन हूँ अगर आप नहीं बैटेंगे तो मैं साइकल नहीं चलाओंगा आईये ना भाईया आईये ना दोनों कर रहेंगे कि हैं जबकि हम दोनों की मां अलग-अलग है कितना यह क्या है साथ की सबस्क्राइब कि इतना हिला रहा है तो कैसे यह को ठोकने के साथ साथ मेरी बीवी के उपर भी गरने की जिए नीचे गिरता तो बर जाता आरब तो मगर्चे आप आईये तो ड़ जो किन उपर जाता शी डान जांगा अ अधिक्ता मारग एक दो अधिक किसां गई आप मेरा फेन औक आप इधारा आपिन आप इधारा आप इधारा नए सब्सक्राइब तो फिर मुझे साइकल चलाना अभी शुरू किया है पीछे की सीट पे कभी किसी को नहीं बिठाया था इसलिए आपको बिठा लिया यह सुनामी सुम्भू तुझे लगेज दिखाई देता है कि नहीं भाइया अधिक है कॉम्प्रमाइज चल जा तीन ग्लास पानी और तीन ग्लास पानी और तीन ख्वाटर लेड़ा अगाश किष्णा थेटर में आज से रोज चार शोव दोंगे और पिक्चर का नाम है मैं तुक्रेट बंद कर अपना मूँ सेकंड हाफ मैं बताती हूँ करें दिदी आईए और आके देखिये देखके खुश हो जाए दान वीर शूर वीर कर्ण इसमें है हमारे अपने नागार जुन निर्माता है वेंक टेश गड़े में गई गारी अच्छा मैं ने ने आप बैटो दीदी अब देख लेंगे धक्का मारो अरे जोर से मार ना मारो दुक्त तुम से नहीं होगा यह इतना भारी क्यों है दान वीर करण का बॉक्स है ना ओ नागार जुन की फिल्म है इसे लिए इतना वज़न है क्या ओके अ थैंक यू भैस की तरह अंदर बैटके मुझसे धक्का मरवाती हो तुम लंगडी हो क्या तुमको धक्का नहीं मार सकती हो हा ना सच में लंगडी हूं मैं सुरी एक्स्टेमली सुरी आपका सिर्फ एक ही पैर है यह मुझे पता नहीं था कोई बात नहीं जी थैंक यू आखिर बात क्या है भाहिया आप सब लोग मुझे ऐसे क्यूं देख रहे हैं आखिर बात क्या है कुछ बोलिए भी आखिर बात क्या है कुछ हाए उसक्राइव तुम सब को हुआ क्या है हाह हमें नहीं है मुझे क्या हुआ है कपड़े लेनी जाओ तो खुद के कपड़े लेकर जाते हैसा कहते है मैं अपने मुझ से नहीं कहने वाली हूं आए बुझी तू भी बता बात क्या यार आपका पैंट आपको पहनना भूल गया चाचु पैंट मुझे कैसे पहने पैंट को मैं पहनूंगा नव पैंट लक्ष्मी आज तो तुम अपने भाईया से महंदी लगवा रही हो पर कल तुम्हारी शादी होगी तुम ससुराल चाओगी तब कैसे लगवाओगी ससुराल तो क्या इस दुनिया में मैं चाहें कहीं भी चली जाओं जड़ाम दिन पर मेरे भाईया मेरे पास आकर मुझे मेरे फिसली नहीं लगाई या मैंने भाईया को राख भी नहीं पेनाई तो समझ लेना वह मिरा आखरी दिन होगा अधसे खिर कभी नहीं प्रहएं आएं अधाय अच़ू सब्सक्राइब थल्यार्द8 लाठे णिए आज बेहन के जनन दिन के अफसर पर हर साल इस गाउं में कुछ ने कुछ आप अच्छा काम करवाते हैं हॉस्पिटल बनवाया स्कूल बनवाया और अब कुवा बनवाया बहुत ही खुशी हुई बेटा इतने सालों तक कितनी दूर पानी लेने जाना पड़ता था यह कुवा बनवाकर तुमने हमारी मेहनत कम कर दी तुम सौ साल जी ओ सौ साल अब बचाओ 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 कोई बचाओ इस सुनामी के सामने रेप और किड्नेप यह बहुत अर्जेंट है हट जा मुझे भी अर्जेंट है बे क्यों बेचारी एक अवरत को तीन लोग किड्नेप करते हो अब क्या वकवास कर रहे हैं मैं तम्हें रहे होस्पिटल ले जा रहे हैं तो मेरे पती और खाई रहे हो मुझे कॉन भास्पिटल ले जाएगा कमी नियुम शर्क्रा रहा था ऑल्ल terme तो शिस्टर को यही डेलिवरी हो जाएजी लेका जाओ अब दूबारा दिखा तो तू समझाए चलो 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 बहुंच चलो तूट गई आज दू क्वाटर जादा बीना पड़ेगा ओके सिस्टर बाई जी जाची ओके तरे पाप्रे दूबारा दिखना बतू पड़े बतूपर बतूपर जाथ है ओ आप कैसे हैं अच्छी होती तो मंदर क्यों आती मुवी देखने जाती शिकार करने जाती रुको तरह मेरी बात सुनू क्या हुआ जी उस दिन आपका बाया पैर नहीं था आज डाया पैर नहीं नहीं है अछी जरे सामने आगे अब आपका दाया पैग मेरे ताई तरफ है अब आपका दाया पैग मेरे ताई तरफ ही है क्लियर बिल्कुल सही उस दिन मैंने आपको सामने से देखा था आज मैंने आपको पीछे से देखा यही कन्फ्यूशन था इसे लिए तो थोड़ा आगे पीछे देखते रहना खीर जो बियो भगवान ने आपकेसाथ बड़ा अन्याय किया है क्या क्या इतनी समाज़दारी ऀतनी सुनेटरता देने के बाद भी पैर नहीं ठीज यह अधर ने caveat अरे अपने कैसे किया साधना करने से इंसान कुछ भी कर सकता है क्या बात है है शाम मीचारी के पर्सनल बात करनी है मुझे पर्सनल बात है मंदर में नहीं करते तो फिर कहां करते हैं पहले हाथ छोड़ो हाथ पकड़ा था तो ऐसे क्यों भाग गई हेलो बुद्ध के अफ्तार शाम को नेल पाक रोड पर मेरे खेट के पास मिलते हैं ये तुम क्या कह रहे हो मुझसे प्यार करते हो क्या तो फिर शादी किससे करोगे प्यार किया है शादी करने के लिए मुझसे शादी करना मम के ना हो तो तो जिन्दगी भर मैं शादी नहीं करूँगा तुम बहुत गहराई में चले गया हो ये प्यार के चिकर में पढ़के जिन्दगी बरबाद मत कर लेना क्या मैं आपको पसंद नहीं हूँ मैं तुम्हें चाहे कितना भी पसंद कर लूँ अगर भहिया को छोटी सी भी बात नहीं पसंद आए तो मैं शादी नहीं करूँगी क्या मतलब? मुझे क्या चाहिए ये मुझसे जादा भहिया को पता है मेरे पहने के कपड़ों से लेकर मेरे होने वाले पती तक सारी सिलेक्शन मेरे भहिया ही करेंगे लेकिन प्यार और शादी ये परसनल बाते होती हैं मेरे भहिया मेरी जान है उससे जादा परसनल और कुछ नहीं तुम्हारे भाईया ने किसी अंध्य या फिर किसी लंगड़े से तुम्हारी शादी करवाई तो कर लोगी हाँ जरूर करूँगी मेरे भाईया की खुशी से ज़ादा मेरे लिए और कुछ नहीं है देखो आपका दिल बुद्ध की तरह महान है आपको और परिशान करने के लिए मैंने लंगड़ी होने का नाटक किया किसी भले इंसान को परिशान करने की गलती की है और ये पहली गलती है जो मेरे भाईया को नहीं पता आगे से कभी ऐसा नहीं होगा देखो मेरी बात तो सुनू अगर तुम्हें कोई बात करनी है तो मेरे भाईया से आकर करना प्लीज देखा तुमने उसे पसंद है फिर भी जब तक मुझे पसंद नहीं होगा वो शादी नहीं करेगी उसकी इच्छानुसार लक्ष्मी की शादी करवाना है भाई के रूपे मेरे जिम्हतारी है वो कैसा इंसान है उसका परिवार कैसा है हमें जल्द से जल्द जानना होगा तो वो अच्छा है कि नहीं हम लोग अभी पूछ देते हैं अरे चुप रहो इस दुनिया में किसी से भी पूछोगे तो वो कहगा कि मैं अच्छा हूँ इसलिए हम उसके घर पर नौकर बन कर जाएंगे जब उसके करीब रहेंगे तो उसे अच्छी तरह जान जाएंगे घर में इतने नौकर रखें, आपको क्यों रखेगा किसी भी घर की कोई भी बात हो वो नौकरों के कारण ही बाहर निकलती है आप नवकर बनोगे यह मैं नहीं मान सकता एई बहन के जिन्दगी की बात है भाया आपकी बहन बनना उस लड़की की खुश नसीबी है या उसका भाई बनना आपकी खुश नसीबी है यह मैं नहीं जानता लेकिन आपके घर में मैं नावकर हूँ, ये मेरी खुश नसीब है हो गया, अब चल, ये भी न जी बोलिए वर्कर्स के लिए आपने क्वार्टर बनवा कर दिये हैं और हर त्योहार पर बोनस भी दे रहे हैं उन्हें उनकी वज़े से मैं कमाता हूँ, जो कमाता हूँ, उन पर खर्च करता हूँ, that's all मैं जो बोलना चाह रहा हूँ, वो समझे हमारे लिए काम करने वालों का खयाल रखना हमारी जिम्मेदारी है अफकोर्स, आपको देखकर हमारे फैक्टरी वरकर्स भी हमसे इसी तरह की डिमांड कर रहे हैं इसमें गलत क्या है? अगर इस तरह से उन्हें सब कुस देते रहे, तो मैं फैक्टरी बंद करनी पड़ेगी, अच्छा होगा आप अपना रवाईया बदलने थमकी दे रहे हैं आप लेक्चा दे रहा हूं प्लीज भार्ण न्यां वार्ण वार्ण ज्र्णों जार्ण ज्र्रुक्न प्लीज जर्ण रुकना? क्या हूँआ? बइया! हाँ? ओादे क्या? है लोगा है जर्ण पल्त्ततत है लोगा हुआ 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 हुआ! हुआ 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 हु आजया भाल शजया वांघ हाच हाज अजघ क्या हो अरे जो हुआ वो पताओ ना वमें रोड़ से आ रहा था तो एक्सिडेंट हो गया क्या किया तो में ड्राइब से जब मैं घर आ रहा था तो रास्ते में कुछ गुंडों ना चाहिए था ना सुनिये उनका हाथ पर टूट चुका है इन्होंने आके मेरी जान बचाई है बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्ते जी आपने आज हमारे जान से प्यारे दिवर की जान बचाई है अगर आप लोग कुछ कां देंगे तो बही हैं कि नौकरी की तलाश में शैर में मैंने सूचा क्यों ना हमारे घर में काम कर लें अच्छा कां करते हैं आपmar कर से शेटल हो गया है या परतन करती हम जिस काम के लिए घरं देखा भाई नहीं है फिर भी इतनी देख भाल कर रहे हैं वो सगे भाई नहीं है हाँ भाई ये सब भाई और बहेंड के बच्चे हैं घर के नौकर ने बताया ए ए कहां गुम है खाना क्यों निखा रहा है ए छोटे सहाब प्यार में पड़ गया है शायद वो लड़की कौन है ये बता देंगो तो अच्छा होगा बताने में शरम आ रही होगी इनको वो लड़की हमारे लेवल की नहीं होगी शायद गरीब घर की है क्या कितना भी खरण की लड़की होई तो फिर भी वो लड़की हमारे घर की बहु बनेगी कैसे उसने दिल लगा लिया है इसलिए हमारे फैमली मेंबर्स उसके पैरों पर गिरकर ये रिष्टा करवाएंगे हमारे देवर की खुशी हमारे लिए सब कुछ है अरे यतना पर भी क्या सोच र स्थिंगे बाते ही के प्याव करती इसे पैसे चाहिए और बड़ेगए और बोल दिजी अगर्ण प्यूद्ञ यहाव अगर अईसा उसकी भाई के मुझंसे कोई बात निकल जा तो वह सच तो नहीं तो इस ने तो बहुत अच्छा लक्षमी ये मेरे भाईया मेरे भावी नमस्ते नमस्ते बैठिये ना तुम्हारे भाई को तो बुलाओ बैटी भाईया भाईया नमस्ते नमस्ते बैठिये ना हमारे घर का नौकर इस घर का मालिक बन गया नौकर कैसे कहा यह मेरे भाईया है वो जो कह रहा है वो बिल्कुल सच है बेटी इससे जब तुम बात कर रही थी भाईया ने देख लिया था इसलिए तुम्हारा भाईया नौकर बनकर उस घर में गया यह देखने के लिए कि तुम्हारा होने वाला ससुराल कैसा है ये क्या भाईया एक महाराज होकर नौकर के रोप में अरे कुछ भी होने से पहले मैं अपनी इस बहन का भाई हूँ बहन के लिए हमारे घर का नौकर बनकर तुमने हमारे घर में जाडू और पोचा लगाया मुझे यकीन नहीं हो रहा लड़कियों को किस घर में ब्याना यह देखने वाले जमीन पर आपके जैसा भाई होना सच में आपके बहन के खुश्रजी भी है यह सिर्क मेरी बहन नहीं है मेरी जान है भाई की मान रखने वाली बहन बहन के लिए जान देने वाला भाई ऐसा रिष्टा मिलना सच में हमारा अब और देरी क्यों रिश्टे की बाद फटाफट करते हैं इस घर में सबसे बड़े चाचा जी है आजीनी के हाथों रिश्टा तैह होगा कि मुझे यह शादे नहीं करनी भाईया यह क्या कह रही हो तुम्हें पसंद है इसलिए तो मैंने यह सब किया मतलब मेरी शादी करके मुझे बेजने की जल्दी में है आप जल्दी में नहीं बेहन जिम्मेदारी कभी ने कभी लड़की की शादी करके ससुराल तो भेजना ही होता है ना आज अगर माँ पिताजी होते तो वो भी यही करते वो होते तो सिफ मेरी नहीं आपकी भी शादी करवाते पहले तुम्हारी शादी हो जाने तो बेहन आपकी शादी ते होगी तो यह मैं शादी करूँगी अब बताईया आप कब करेंगे करूँगा बेहन मैं तुमसे जितना प्यार करता हूं, मेरी बीवी को भी तुमें उतना ही प्यार देना होगा, जिस दिन ऐसी लड़की मिलेगी, उस दिन शादी करलूगा, और अगर ऐसी लड़की ना मिली तो, कभी भी शादी नहीं करूगा, ये क्या है भाईया, आप हमेशा मेरी खुशी ही आगे रखते हैं, अपने बारे में ता सोचते ही नहीं, मेरे भाईया हमेशा खुश रहे, ये मेरी भी इच्छा है, अगर आप जिन्दगी भर कुवारे रह जाएंगे, तो मुझे बहुत बुरा लगेगा, हमारे माता पिता को पता था कि बच्चे होने के बाद, वो मर जाएंगे फिर भी हमें जन्म दिया, क्यों भाईया, इसलिए न ताकि हमारा वन्शागे बढ़े, उनकी ये इच्छा पूरी करने की आपकी ही जिम्मेदारी है, अगर आपको शादी नहीं करनी है तो मैं किसी की पत्नी नहीं आपकी बेहन बन के ही रहे रहे हूँ, ठीक है बेहन, जैसी तुम्हारी मरसी, तुम जिस लड़की से शादी करने के लिए कहोगी, मैं उससे शादी कर लूँगा, ठीक है? यह तुम क्या क्या रही हूँ, क्या तुम मेरे भाया से शादी करने को तयार हो? तुम्हारी भाया की पसंद क्या है, यह जाने बिना? भाया से बात करके ही आई हूँ, तुम मुझे अपना जवाब बताओ. मुझे अपना जवाब बताओ, यह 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 जवाब बताओ, लक्षमी जाएगे चुपो जाओ, रो नहीं घर वालों को छोड़कर जब कोई भी लड़की ससुराल जाती है तो वो दुखी होती ही है बेहन लेकिन ये दुख खुशे के लिए आते हैं, दुख के लिए नहीं आते हैं मेरी बेहन ने जिसे पसंद किया उसी से उसकी शादी हो रही है इससे मैं कितना खुशू तुम्हें पता है वैसे भी तुम्हारे पास क्या कमी है इतने अच्छे घर में जा रही हो इतना अच्छा पती मिला है इतने अच्छे उसके परिवार वाले हैं इससे अच्छा तुम्हें और क्या चाहिए। भाईया चाहिए। मैं आपको छोड़कर नहीं जा सकती। रूमत बेहन, रूमत, मुझे छोड़के कहां जा रही हो तुम। इस शादी के कारण हम दूर नहीं हो रहे हैं, बलकि दो परिवार पास हो रहे हैं। बेहन, तुम्हारी आखों में आसुख, मैं सहर नहीं पाता हूँ। अगर तुम खुश रहोगी, तभी मैं खुश रह पाऊँगा। ठीक है बेहन। झाल को तुम। झाल झाल कर्णेया झाल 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 ये सब क्या है जी? पहले अपनी बेहन को इतनी हिम्मत दे कर भेश दिया और अब खुद दुखी हो रहे हैं बेहन के सामने रोता तो वो दुखी होती इसलिए अपना दुख अंदर चुपा कर यहाँ पे अकेला दुखी हो रहा है ये लक्षमी एक इतने अच्छे घर की बहु बनी है इस बात से आपको खुशी होनी चाहिए ऐसे दुखी नहीं होना चाहिए अरे आप आईए ना आखिर बेहन की याद आगई आपको ऐसी कोई भात नहीं है बस तुम लोगों से मिलने का मन किया और मैं चला आया आपके मन में क्या है वो मैं सब जानदा हूँ अपनी बेहन की याद बिलकुल टेंशन मत लीजे वो यहाँ बहुत खुश है और सबसे घुल मिल गई है जड़ा एक बार वहाँ देखिए थोड़ा आई नहीं बहुत हो गया बहुत थाना बनाईए भाईया खाना बहुत पादिश चाहिए चीज़ देखाओ बहुत अच्छा थाना है लक्षमे कौन आया है जड़ा देखो भाईया भाईया आपका बाई अभी आया बहन अपनी बहन को देखने के लिए आया था और इस घर की बहु को देखा ऐसी बहु के आने से हमें बहुत खुश हुई ये सब भगवान की दया है पता नहीं हमने कितना अच्छे काम कियो होंगी जो इतनी प्यारी बहु मिली है हमें भावनों के होते हुए मेरी बहन की कमी पोरी हो गई मैं बहुत खुश है या कोई भी लड़की अपने घर में खुश तो होती ही है पर सुसुराल में भी इतना खुशी से रहना है सच में तुमारी खुश नसीदी है मेरी फोटो यहाँ आपको देखे बिना लक्षमी नहीं रह सकती मुझे पता है इसलिए मैंने ये फोटो लगवा दी थैंक्स आकाश बीवी के मन को समझने वाला तुमारे जैसा पती का मिलना मेरी बेहन की खुश नसीबी है मेरी नंदू का घर तो बहुत ही बड़ा है नंदू? नंदू? नंदिनी? कहा हो? कौन है? मैंने आपको पहचाना नहीं तुम हमारी नंदिनी हो ना? बहुपरी कितनी ये बड़ी हो गई हो बच्पन में इतनी सी थी बच्पन में हर कोई इतना ही होता है आपके जितना नहीं सही कहा बिटा वैसे आप है कौन? अरे पागल मैं हूँ कांता सुरिय कांता पहचाना नहीं क्या तुम्हारे पिता जी के मामा जी की दूसरी बीवी की बती जी हूँ मतलब तुम्हारी मौस ही हुई ना? बहुत पास की रिष्टदाने आप तो पास की हूँ आगे पीछे कोई भी नहीं है मेरी बच्ची हुई जिन्दगी को यहां बिताने का फैसला कर क्याई चलेग अंदर ले जाओ वाँ बेटा सौ साल खुशी खुशी जी ओ आए मौसी जी आओ बिटी चलो आओ इतना अच्छा पती मिला है तुम कितनी किसमत वाली हूँ ओ शूरवीर जब तक तेरे वन्ष का मैं सर्वनाश नहीं कर दूँगी मुझे चैन नहीं मिलेगा हलो भया हरे आकाश कैसे हो मैं अच्छा हूँ हमारी लक्षमी कैसी है अच्छी है आपके लिए गुड न्यूज है आप मामा बनने वाले है मामा मतलब हमारी लक्षमी मा बनने है अच्छी है अच्छी हो बहुत मुगाषमी कैसी है भाईया भाईया आशरवाद दिजिये मैया चंदा मामा उपर क्यों है एक बार भगवान ने पूछा तुम्हारी बेहन सुन्दर है या चंदा मामा तब मैंने जवाब दिया कि मेरी बेहन सुन्दर है तब भगवान को गुस्सा आ गया तब भगवान ने एक तरफ तुम्हें रखा और दूसरी तरफ चंदा मामा को रख दिया तुम्हारी सुन्दरता के सामने चंदा मामा शर्मिंदा आओकर छुप गए और तुम नीचे आ गई ये बले-बले-बले क्या हुआ भाया ऐसे क्यों देख रहे हैं चंदा मामा उपर क्यों है ऐसा नंदनी से पूछने वाली मेरी बेहन कितनी बड़ी हो गई है आज मेरी प्यारी बेहन देखो मा बनने वाली है घर तो बहुत अच्छा है हमारे देवर का सेलेक्शन है घर किसके नाम पर है हमारे देवर के नाम पर है मतलब तुम लोगों के नाम पर कुछ भी नहीं है ऐसा कुछ नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है इसलिए देवर के पास रह रही हो क्या करें उपर वाला चपर तो चैन से रह रहे हैं बिजनस में लॉस हुआ तो जायदाद बेच दी चाचा जी के बच्चे हैं इसे लिए आकाश हमारे पतियों को यहां ले आए और उन्हें फैक्टरी में नौकरी दे दी और हम सब को यहां लेकर आ गया अभी तो अच्छे भले हो कल तुम्हारे देवर को बच्चे होंगी और तुम्हारे बच्ची उन पर बोज बन जाएंगे तब नहीं नहीं हमारे देवर बड़े अच्छी इंसान है असली रंग बहार आने तक सब लोग अच्छे ही लगते हैं वैसे भी यह तो तुम लोगों का मामे है मैंने ही बुलाया है तुम्हें किस लिए बतला लेने के लिए किस से लेना है हमारे दुश्मन के परिवार से मेरे पती ने जो शराब बनाई थी उससे पी कर दस लोग मारे गए इस बात का पता चलते ही उशूर वीर ने हमें गाउं से निकल जाने पर मजबूर कर दिया हम शराब बनाकर उसके गाउं बेचने लगे जैसे ही वो बात उससे पता चलिए थी शराब बनाई पता जाने दो में सक्पना प्ररण पार उना है? आज जजय झाए भाए लग भाए लग फट जलज को फड़ हर अजय पन जड़ मिल vallahi gebe दो कि अ खुछ धत्यव लुछ टुछ न वाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएो हुट है जड़ है लग ऑन घर लुछ वो मेरे पती की मौत का कारण बन गया और मुझे अकेला छूड़ दिया इस दुन्या में सढ़ने के लिए शूर वीर मर गया है ये पता होते हुए भी मेरे बदले की आग नहीं बुझी मैं एक अच्छे आउसर का इंतिजार कर रही थी पता चला कि तुम भी उनसे बदला लिना चाहते हो हम दोनों अगर हाथ मिला ले तो उशूर वीर के परिवार का सर्वनाश कर सकते हैं मुझे भी वही चाहिए बोलिये मुझे क्या करना होगा मेरी प्यारी भांजी मेरी प्यारी लाडली यहां देख मामा जी को देख चिची चिची बड़ी बेटी कुन की नानी का नाम रखा है दूसरे बच्चे का नाम उसके नाना जी के नाम पर रखेंगो तो फिर इस बच्चे के लिए कोई नाम सोचा है क्या इसमें सोचने की क्या बात है इसका नाम भाभी के नाम पर रखो नंदिनी आजाओ अरे नंदू भाभी क्या हो बाभी क्या हो पिटी सुबह सुबह इतनी अच्छी खाबर कॉम्राचिलेशन्स मुबाराक भाभी क्या बात हे जाबर्टाइए तो वह बात है बात है लग्षमी इस खुशी के मौके पर आपको मुझे से एक वादा करना होगा चैनलो वादा किया आपका बेटा हो चाहे बेटी उसका जीवन साथ ही मैं हिंचनूँगी भाभी उगा एक बार भावी से भी तो पूछ लीजिए तुम्हारा घर मेरा माई का है तो उसका जीवन साथी तुम चुनना चाहोगी तो इसमें गलत क्या है लक्ष्मी अरे बेटी कुछ लेवर सट्टी को जाएगा पुच्छ टेल लेग्डा है पुच्छ बच्चा गर्म में ही मर चुका है अपरेशन करके बच्चे को बहा निकालना होगा और इतना ही नहीं अंदर काफी इंफेक्शन फैल चुका है जल्दी से ही हमें कुछ करना होगा तो फेर बच्चे चाचा जी यह बात किसी को पता नहीं चलने चलने खासकर लक्ष्मी को नंदनी पेट से है यह पता चलते ही सबसे ज़्यादा खुश हुई थी मेरी बहन लक्ष्मी पैदा होने वाले बच्चे के लिए उसने कितने सपने देखे जब उसे पता चलेगा कि बच्चा पैदा ही नहीं होगा तो मेरी बहन सहन नहीं पाईगी चाचा जी रुको लक्ष्मी इस बारे में सिर्फ तुम्हें पता है अगर तुमने ये बात भाईया को बताई तो तुम्हारे भाईया ये बात बरडाश नहीं कर पाएंगे प्लीज प्लीज तुमने जो पाउडर दिया था वो मिठाई में मिलाकर मैंने अबोशन करवा दिया गुड मैंने भी तुम्हारे कहरें पर आप्रेशन कर दिया है उसकी कोग खाले हो भी है ये रखिए नंदनी ये सब क्यों हो हमारे साथ शाहिद माँ बनने की कुछी पर नसीब में ही नहीं है चीची ये कैसी बात कर रहे हो देखना तुम जरूर माँ बनोगे अपने बच्चे को गोद में लेकर तुम उसे अच्छे से खाना खिलाओगी नंदनी बेटी नंदू नंदू जूस पीलो बीटी नहीं माँसर जी मेरा मन नहीं कर रहा ऐसा भोलोगी तो कैसे चलेगा नंदनी लो पीओ आप अब फैक्टरी जाएए बिटा काम पर जाने लगोगे तो थोड़ा दुख कम हो जाएगा अपना ध्यान रखना पीलो बीटी क्योंकि वो दूसरे भाय बेहनों की तरह नहीं है ना कुछ भी मत कहिए मौसर जी मेरा इस दुनिया में कोई नहीं था मेरा इस घर की बहु बनने का कारण लक्ष्मी ही है बेहन के कहने पर बिना कुछ सोचे उन्होंने मेरे कले में मंगल सुद्रवान दिया और इस घर की र जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है अब कुछ भी अनाप्शनाफ सोचे जा रही है इसलिए मेरे पती और मेरी नरत की बारे में बक्वास किये जा रही है जो भी हो मुझे जो सही लगा वो मैंने तुन्हें बता दिया फिर भी मुझे क्या यह क्या लक्षमी अगर तुम इस तरह खाना पिना छोड़ दोगी तो तुम्हारी तबित खराब हो जाएगी पि भाया के बारे में सोचती हूं तो खाना गले से नहीं उतरता भया ने कभी किसी के साथ बुरा नहीं किया तो बहाग्वार्ने यह अन्याय क्यों किया उनके साथ उन्होंने मुझे सिर भाई का प्यार नहीं दिया माँ बाप का प्यार भी दिया है जस भगवान ने उन्हें मुझे दिया शाद उन्हें की नजर भाया को लग गई मैं उनके बच्चे की बूह नहीं परवाऊंगी यहां तक कि भाया के साथ उनका यह दुख भी बाट नहीं पाऊंगी लक्षमी तुम्हें धीरत से काम लेना होगा मुझे यहां समालने के लिए आप हैं और वहां मेरे बैया सारा दर्द अपने दिल में लेकर अकेले तड़प रहे होंगे सुनिए बच्चों को लेकर मैं बहिया के पास चली जाओंगा हमारे बच्चे उनके सामने होंगी तो कम से कम उनका दर थोड़ा तो कम होगा ठीक है लक्षमी लेकिन तुम अंदर से दुखी हो यह बात तुमारे भाया को पता नहीं चलनी चाहिए ओके मेरी पारु के बिना मैं नहीं जी सकते यह जहर पीके मैं मर जाओंगा है कर दो भनालितर के मिना जीन लप लपा रही है कि सौच रहों एक भैस को बेचकर पी जाओं क्या बात है किसी बहसरे दरू पी रखी है क्या क्या था वो कुछ नहीं भाई पीछे क्या है कुछ नहीं भाई तो फिर यह पूरा बोड़ी जहर है तुम बच्पार में दूद पिकर बड़े हुए अर माहिए जहर पिकर अरे बाई नुट्र है ऊपर नीव इस्टॉक है यहां पर जलन हो रही है यहां पर जलन हो रही है क्या यहां भी जलन हो हुआ है मेरी पारवती की शादी हो रही है इसलिए विसकी में जहर मिला के पीने ही वाला था कि बीच में तुमांके विसकी विसकी कहके पी लिए दिरय थे ना करे तो परमाद हो जाए घुट है तूण यह अच्छी बात नहीं यह स्प्मिके तुम मुझे गाली दे रहे हो यह तुम मुझे ःदि रॉदर जा रहे हो 擇नीडिक नहीं हो स्वी विल्कुं ठीक नहीं है पर उरोide तुम आ गई क्या पारवती मेरी पारवती आ गई भाई भारो अरे मुझे बचाले अरे कोई बचाओ मुझे मैं तो जहर काने वाला था दीवा सच कहरा हूं मेरी लिए तुम शादी के मंदस उटके भागाई क्या हाँ भाई बात बताओ पारो मेरे जिन्दा रहने में इस देवता का हाथ पारो मैं जो जहर पीने वाला था वो इस महान आद्मी ने पिलिये पारो हमें इनका अशिरवाद लेना चाहिए पारो अशिरवाद लो अशिरवाद दो आप जाने पूंद। साहब जी हर साल अपनी बहन के नाम पे आप कुछ न कुछ अच्छा काम करते हैं इस बात अगर माता जी का मंदिर बनाएंगे तो अच्छा होगा आपने जैसा कहा वैसा ही मंदिर में जरूर बनवाऊंगा मैं लक्ष्मी को फोन करके आने को कहता हूँ उसी के हाथो भूमी पुजन करवाएंगे बहुत अच्छी सोचे बेटा ये कारेक्रम बढ़िया से संपन होगा चाचा जी सारी तैयारी आपको ही करनी होगी वो सब मुझ पर छोड़ दो उधर देखो बात करते लक्ष्मी आगई तुम सौफ साल जी होगी लक्ष्मी आज़ो बेटा आज़ो लक्ष्मी एई कैसे हो आज़ो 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 कैसे हो भया मैं बहुत अच्छा हूँ नंदू क्या हुआ मौसी जी जरा वहाँ देखो क्या हुआ जीजा जी नहीं आए क्या वो तो आफस के काम में बिजी है लक्ष्मी आई है लक्ष्मी ये लक्ष्मी सर्वनाश करने वाली लक्ष्मी है वैसे भी मुझे क्या अच्छा ठीक ठीक नमस्ते अरे चाचा जी आप जल्दी से जाकर भूमी पूलन के तयारी की कैसी हो अच्छी हो बस किजी मुसीजी है कई भात नहीं खौँ बेटी खाना किसनी बनाया heli इसी कोी बात नहीं यह बनाया है मैंने यही बनाया है यही अगर मेरी बेहन बनाई होती तो और स्वादिष्ट बनती है न भावी ने भी अच्छी बनाई है भाईया पर अगर तुम बनाती तो और भी स्वादिष्ट होती बनाने वाले हाथ से खाने का स्वाद बदलता है कुछ भी हो बहन तो बहन ही होती है और नहीं तो क्या एक जमाने में एक राजा था और उस राजा के आठ बच्चे थे और वो आठो के आठो बच्चे जंगल में जाकर आठ मचली लेकर आये मामा जी मामी आ गई अब कहानी बहुत हुई जाकर सोचाओ मामा जी के पास ही सोगे तुन लोग रात बहुत हो गई है अब बच्चों को भेज़ दीजिए अरे नंदनी यहीं सोने के लिए कह रहे न तो फिर मैं इतने बड़े घर में तुम्हें सोने के लिए जगे की कमी है क्या कहीं पर भी जाकर सोचाओ तो बताओ हमारी कहानी कहा तक आई थी इस घर में तुम्हारी क्या एहमियत है अब तो समझ गई होगी मैंने तो पहले ही कहा था पर तुम कहां मेरी सुनती हो अनुभाव से ही कहा था तुमसे हाँ वैसे भी मुझे क्या अब क्या हुआ क्यों बुलाया तुम्हें वर्कर्स के लिए हॉस्पिटल बनाना है उसके लिए मुझे लोन चाहिए हां सेड़ जी ने लोन देने के लिए हां कर दी है आप जाके एक करोड ले आईए ये लिजी पेपर्स हास्पिटल की बात पर एक बार सोच लेंगे तो जरूरत है पर उसके लिए कोई लिमिट होनी चाहिए पर आपकी भी लिमिट होनी चाहिए घर में आप जो कुछ बोलते हैं मैं सुन लेता हूं लेकिन ये ओफिस है यहां जो मैं कहूंगा आपको मानना होगा मुझे कुछ जरूरी काम है आप लोग प्लीज यहां से अगर विल्यू प्लीज गेट आउट अज ओफिस से गेट आउट कहा है कल घर से गेट आउट होने को गहेंगे तो कहा जाएंगे अगर ऐसा हो गया तो हम रोड़ पर आ जाएंगे कांता मौसी ने कहा था कि एक दिन ऐसा जरूर होगा ध्यान से रहीगा अभी ध्यान देंगे तो ही हमारे लिए अच्छा होगा आप क्यों नहीं करती भावी अब तुमसे बात करी रहे हो ना तो मुझे क्या जब तुम्हारी प्राब्लम सॉल्व होगी तो हमारी भी हो टेंशनों मरे जा रहे हैं और आप क्रिश्न भगवान की तरह हंस रहे हैं मैरी बात सुनिये जहां प्राब्लम होती हो वही सोलूशन होता है और जब सोलूशन होता है तो फालों हुए नहीं सकती है तो मैं यह जो कह रहा हूं वो ध्यान से सुनो आकाश ने जी पियर कंपरी के फाइल लेकि आने को काया है साइन करने के लिए तो साइन करते वक्त मैं उसे फोन करूगा वह जब मुझसे फोन पर बात करेगा तब उसे पता लगे भी नहीं इन स्टैंप पेपर्स और ब्लैंक चेक्स पे साइन करवा है ठीक है ओके सर मैं भिजवाता हूं थैंक्यू भाया जेपी वालों का अग्रिमेंट रेडी है ना रेडी है बस तुम्हारे साइन की ज़रूरत है अब या बलो अब या दू ओक फाइल विजवाता है लो के पास ही ओके ओक्रेश्च किसी केशु भातों से पूजा कार प्रारम करवाई नंदू जाके अपने हातों से पूजा प्रारम करू बिटी नंदू जाओ जाओ बेटी अपर आपके बच्चे नहीं है ना आपके हाथों से पूजा करना अच्छा नहीं होगा लक्ष्मी तुम जाकर पूजा करें यह वो अरे पूजा तुम्हें ही करनी होगी लक्ष्मी जाओ बेटी जाओ जो मान हुआ वो काफी नहीं है जो अभी तक यहां करी हो चलो इससे पहले कुवा बनवाय था इस जनम दिन पर मंदिर बनवाय जा रहा है अब तो समझ जाओ तुम्हारे पती को चाहिए बेहन और उसके बच्चे यह पूजा तुम्हें करनी चाहिए थी उस लड़की क्या हाथो करवाया मतलब समझ रही हो ना तुम्हारा पती तुम्हारी कितनी इज़त करता है पुरे गाउने देख लिया कुछ समझ मैं इस तरह से बोली ना कौन-कौन कितना लेगा मैं बताता हूँ सेट के पास एक करोड के करजे का नोट लिखा है आकाश ने और एक नोट पे दस्खत करवा कि उसके नाम पे तीन करोड का करजा लेगा तो पूट लोगे चाहर करवा और आप नाइडू को देने के लिए दस्खत किये हुए चेक दिये ना वो चेक से बैंक का पैसा सब अड़प गया तुम चिंदा बत करो पाव और फेट्रणी पेपर पे दस्खत करवा के फेक्टरी भीकवा दिया पांच करोगा तुम्हें कैसे भूल जाएंगे इसलिए तुम्हारे नाम पे दस एकड़ रेजिस्टर करवा दिया देखो सास की ज्यादा दामात को मिल जाए तो ऐसा ही होता है इससे पहले कि ये बात तुम्हारे भाई को पता चले कोई ना कोई बहाना करके इस घर से बाहर निकल जाओ पकड़ो हम शाम को चले जाएंगे इतनी जल्दी कुछ जरूरी काम है यह क्या बात होई तुम लोग अभी आ और अभी जा रहे दो चार दिनों रुखना चाहिए ना आप मुझे कार देंगे ना मामा जी कार क्या कार के सासा तुम्हें घर भी दूंगा नंदू सुना क्या मामा मामा जी मुझे कार और घर देने वाले हैं मैं नहीं आओंगा मैं मामा जी के पास आओंगा लक्ष्मी आकाश को जरूरी काम है इसलिए तुम लोग जाओ लेकिन बच्चों को मेरे पास छोड़ दो बाद में भिजवा दूंगा ठीक है भाईया अब बच्चों को रखना है तो लक्ष्मी को भी रहने दीजिए ना नहीं तो लक्ष्मी के साथ साथ बच्चों को भी भेज़ दीजिए मा और बच्चों को दूर करना अच्छी बात नहीं है आधी रात को बच्चे उठकर अपनी मा को ढूड़ेंगे तो क्या करेंगे अब? छोटे बच्चे अपने पिता से दूर रहें तो कोई बात नहीं पर मा से एक दिन के लिए भी दूर नहीं रह सकते मा और बच्चों के बारे में तुम इतना सोस्ती हो फिर भी तुम्हें भगवान ने बच्चे ना देकर बहुत अण्याई किया है भावी, आप देवी है बच्चे को मा से दूर नहीं करना चाहिए ऐसा ख्यार एक देवी के मन में ही आ सकता है मैं खुश नसीब हूँ कि आप मेरी भावी है और मेरे बच्चों की मामी तुम दोनों भाई बहन ही तो मेरे खाली कोक का कारण हो तुम दोनों को अलग करने तक मैं चैन से नहीं बैठोंगी तुम्हीं नेंद अगर आप भी गई तो भी मैं तुमिस सोने नहीं दंगी हेज चब्रेट लेकी है है चप्रेट ले चैने है सबको मिलेगी ठीक है सबको चप्रेट दे दो जाओ जल्बी याओ अगर हेलो मैं नाइडू बोल रहा हूँ नमस्ते नाइडू जी आपको चेक मिल गया ना पर दो रहे जाता तो फोन ही क्यों करता यह एक हफ्ते पहले चेक भीज़दूंगा बोला था अब तक नहीं भेजा है आपने पोबाइल पे फोन किया तो स्विच आफ आफिस पे प्दशन नहीं चलता है कि नई सर दशन में अपने ससुराल गया था मैंने अपने भाई को चेक दिया था गुझे बस अपना चेक चाहिए नहीं तो मैं कोट तक जाओंगा वह हुलpowered भाीAnd कियों ऐसे चिल्ला रहा है क्या हुआ नाइडू जी को चेक्सροियों भर फैर यह च्छेक क्या है यह आप क्या क्या रही अब हर इसले इसले मैंने आपको साथ य पार ओर मेंय तो क्या नहीं तो ये आप क्या कह रहे हो भाया आपके सामने दिया था मैंने था तो और चेक दिया ये मुझे पता नहीं पता नहीं अगर दिया होता तो याद होता ना क्या मतलब चेक देने के बाद मैं जूट क्यों बोलूंगा आपसे इसका मतलब ये जूट बोल रहे हैं क्या लग तो ऐसा ही रहा है वो पैसे आप लोगों नेखा लिए ऐसा इनका कहना है यह क्या कहना चाहा रहे है मच्छी तरस समझ रहे है हमारे पद्यों पे इल्जाम लगा कर इने फोर मता रहे हैं मुझसे टो यह सब बर दाश नहीं होता है हम तुम्हारे भरोसे इस घर में थे और तुमने हमें यह सिला दिया खड़े-खड़े सुन जा रहे हो जितना अपमान हुआ अपना काफी नहीं है अब और कुछ भी होना बाकी है अब हमें इस घर में एक पल नहीं रुकना चाहिए अब क्या रहे हैं इन्होंने टेंशन में क एक उसी हिंतना शाहिए इतना वान रहे है क्नल ट्र्चाथे नहीं कुछ नहीं सुना एयमे सुनिये लाधी definite चाहिट जा जी नहीं गए कि यहां चाचा जी हाँ आप पहले 20 लाख लेकर जाए हाँ और मंदिर के कॉंट्रेक्टर को देजिए बचे वे 20 लाख वो मंदिर का काम होते ही दे देंगे जाकर निकालता हूं और सीधे वहीं आता हूं ठीक है बैंग जाके और पैसा निकालने के लिए यह देख ना मंदिर पूरा होने तक और 25 लाग ऐसा होगा तो तुम्हारे ओने वाले बच्चों के लिए क्या बचीगा चिल्ल रह जाएगा वैसे भी मुझे क्या ऐसा मत कहीं मौसेजी अब आप ही बताये क्या करूं मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा तुम इतनी सुन्दर हो पती को पल्लु से बांध के रखो नंदू नंदू कहके मौकाम मिलने पर तुमारे आसपास घुमाने पे मचबिर करो वो देखो, बातों बातों मिया अशोक आ गया नमस्ते वो देखो, वहाँ आ है्मूर्ती देवी जी की मूर्ती बहुत अद्बुत है न है बहुत सुंदर है आचारी जी का हाथ लगते हैं किसी भी मूर्ती में जान आ जाती है यह सब तो आपका सम्मान है, थोड़े समय में मुर्ती पॉलिश हो के तयार हो जाएगी, फिर आप ले जा सकते हैं क्यों बेटा, अचानक क्या हुआ? अब क्या हुआ पता ने अपना दिहान रखना मिस्टर आकाश, इस घर को जब्त किया जा रहा है यह आप क्या कह रहे हैं? तुम्हारे पती ने सेड़ जी से चार करोड का करजा लिया तो कुछ तो करेंगे ना वो मैंने उनसे एक करोड रुपे लिये थे पर इस डॉक्यूमेंट में तो चार करोड लिखे हुए हैं और यह दस्तकत आप नहीं किया है, आपने आपके भायों को पावर अफ अटॉनी देकर फैट्री और बचीवी जायदात बेच दिये यह पता चलते ही उन्होंने कोट में केस कर दिया और इस घर को जब्त करने के लिए कोट ने ओडर दिया है चार करोड के पेपर पर दस्तकत पावर अफ अटॉनी पर दस्तकत यह सब क्या है जी दोका मिला है मेरे भाईयों नहीं मुझे दोका दिया है लक्षमी मिस्टर आकाश इस घर में मौजुद सोना जेवर पैसे मोविबल्स इम्मोविबल्स कोई भी वस्तू होगी तो घर से बाहर नहीं जा सकती है दिस इस कोट्स और मिस्टर आकाश घर और घर में मौजुद सभी चीजों की गिंती की तो भी आपके पर तीन करूर का कर्ज बागी है आपने नाइडू जी को जो चेक दिया था वो बाउंस हो गया है उससे संबंदित अरेस्ट वारंट भी आपके ऊपर है हां सब्सक्राइब कर दूंगी माफ कीजे हमें हमारी ड्यूटी करने दीजें कौंस्ट अब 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 कुछ भी करेंगे तो फैयदा नहीं है तीन करोर कोट में भरके आप अपने पती को छोड़वा सकती है कर दोड़वार दो, अब करेंगी और प्काणिए है कि अब हो भी करेंग आपके वार नहीं है चोड़वार नहीं होड़वा एसने प्रूंदान कर दोड़वार नहीं है कि वार आपके और अपके संब्सक्राव हलो भापे लक्षमी बोल रही हूं कौन है लक्षमी लक्षमी हां लक्षमी बोलो मैय से बहुत जरूरी बात करनी है भया को फोन दीजी ना वह तो घर पर नहीं है किसी काम से बाहर गये हैं तो मैं उनके मुबाइल पर फोन करती हूं अरे मुबाइल तो घर पर छोड़ कर चले गए अरे अब क्या करूं क्या हुआ परिशान लग रही हूं क्या बात है लक्षमी मागवार ने मेरे साथ अन्याह किया है भावी मेरे जेट ने हमको दोखा देके सारी जायदात अपने नाम कर लिए गर्जेवालों ने केस कर दिया और कोटने हमारे घर को सीज कर दिया उन्हें अरेस भी करके ले गए है मैं बच्चों को लेकर रोट पर घड़ी हूं शाम तक अगर तीन करोड नहीं भरेंगे तो उन्हें नहीं चुड़ा पाऊंगे ऐसी परस्थिती में बाईया के अलावा मेरे मदद करने वाला और कोई नहीं है अरे कितनी मुसीबत आगी लक्षमी तुम पर भाईया आएंगे तो उन्हें यहां भेज दोगी भाभी जैस करती बैठी रहे हां कहीं लक्षमी को कुछ हुआ तो नहीं हवा से हार सूख गया होगा उसके लिए इतना क्यों सोच रहे हो तुम्हां कुछ नहीं चाचा जी मेरा मन बहुत पेचैन है एक बार लक्षमी से फोन करके बात करता हूं आकाश का फोन स्विच्ट ओफ है और घर में भी कोई फोन नहीं उठा रहा है पहन इस वक्त अपने घर पर की होगी आज उसका जनन दिन है अब तक हमारे घर पर आ गई होगी घर का नंबर लगाओ हलो ळेनुर में अब तर तो नहीं आई अभी तक नहीं इस बात की टेंशन ए है कि लख्षमी तो रही तो नहीं है पिक्र मत की जिए थोड़ी तों दिन मैं आएगगी में आपको हमार्श के बदाए रहा है पहुता दूँगी ठीक है लक्षमी अपने घर पर भी नहीं है और हमारे घर पर भी नहीं है मुझे भी वह समझ में नहीं है जबूर मेरी बहन किसी मुस्विबत में ऐसा मेरा मन कह रहा है मैं अभी उसके घर जाता हूं आप मुर्ति लेकर अपने गाउं पहुंचे बहन नहीं आई इसलिए तुम्हारे पती इतने चिंती थो रहे हैं मतलब मुझे कुछ तो डाउट है क्या डाउट है क्यों नहीं आई है यह जानने के लिए अकर सीध्य उसके घर पहुंच गए तो बापरी अगर वह बहां चले गए तुन्हें सब पता चल जाएगा तीन करो पोड़िया जायदात नहीं होंगे तुभी अनुभाव तो मेरे पास है तुम्हारे पती को अर्जंटली यहां पे खीच कर लाना होगा हलो लक्षमी आ गई क्या वो नहीं आई है पर यहां पे नंदीनी के सीने में दर्द हो रहा है सीने में दर्द हाँ बेटा सुबह से उसे ऐसा लग रहा है कुछ तो अशुब हो रहा है इसलिए टेंशन में थी और उसी टेंशन की वज़े से ना बेचारी की यह हलत हो गई है जल्दी हॉस्पिटर लेकर जाईए हाँ फिक्र मत करो डॉक्टर को फोन कर दिया है इससे न आपसे बात कर नहीं है लो बात कर बिटा सुनिये अचानक मेरे सीने में दर्द होने लगा बहुत अकलीफ हो रही है आपको देखे बिना कहीं मैं मर न जाओ ऐसा डर लग रहा है मुझे जल्दी आ जाईए ना जी तुम फिक्र मत करो नंदनी मैं अभी वहां रहा हूँ हम मेरी लाड़ी मा, राकी के इसके लिए मा, आज रक्षा बंधन है ना, तुम्हारे मामा जी को बानने के लिए नननी, अब कैसी है डॉक्टर, फिक्रा करने की ज़रूरत नहीं है, बीपी थोड़ा ज्यादा हो गया था, मेडिसन दे लिए, शी विल बी ओल राइट, चलते हो, अब कैसी हो तूँ, सुनिये, मुझे बहुत ज्यादा दर लग रहा है, मुझे एक फाल के लिए भी चोड़क अब ठीक है नम्मिली, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, निश्चिंत होकर सोचा, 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 अब आप में जाए, मैं देखती हूँ, जल्दी देखें, लक्षमी होगी, हलो, लक्षमी है ना, रॉंग नंबर, रॉंग नंबर है बीटा, रॉंग नंबर, किसे भी तर है, आज के दिन, इन्हें इनकी बेहन से मिलने से रोखना होगा, लक्षमी अभी तक क्यों नहीं आए, कम से कम फोन तो कर सकती थी, आप मौसी जी, अहां, क्या हुआ बिटा, लक्षमी ने फोन किया था, क्या, नहीं तो, नहीं किया, अब कैसे करेगी फोन, फोन क्यों नहीं लग रहा है, लक्षमी, खाना खालीजिये, नहीं, लक्षमी, महरानी की तरह रहने वाली तुम्हें, और अपने बच्चों को, आज में रोट पे ले आया हूँ, ये दिन देखने से पहले, मैं मर क्यों नहीं गया, लक्षमी, ऐसी बातें मत कीजिये, अच्छे लोगों की ही वो भगवा इतनी परिक्षाइन लेता है, आपको तो मुझे हिम्मत देनी चाहिए, और आप ऐसी बातें कर रहे हैं, बच्चा को देखिए, आपके बेना इनका क्या होगा, अपने लिए ना सही इनके लिए ही, थोड़ा सा खालीजिये, तुम भी खालो, हमें भी खालिया है डैडी, आप खाये, पहले तुम खालो, आप खाऊ ना डैडी, सुनिये, मैं भाईया के पास जाकर आती हूँ, नहीं लक्षमी, ये बात भाईया को पता ना चले तो ही अच्छा है, पता नहीं, वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे, वो कुछ नहीं सोचेंगे, जो कुछ भी हुआ, उसमें आपकी गलती नहीं है, और जब भी मुसीबत में आती हूँ, तो भाईया के अलावा, और किसके पास जा सकती हूँ, उनके अलावा, और कौन बचाएगा हमें, ठीक है, संभल कर जाना, मेरी तबियत खराब है, फिर भी चले गए, पहन मुझसे भी बढ़कर हो गई क्या, अरे सोनो भाई कोट ने इसे जब्ट कर लिया है, इस घर पे बहुत कर्ज है, घर के मालिक को एरेस्ट करके पुली स्टेशन लेकी गए है, वेचारी उसकी मजबूर बीबी आली हाथ अपने बच्चों को लेके चली गई था, उसके भाईयों ने से धोखा देखे, पूरी जादाद अपने नाम करके उसे हावालात में जाने के मजबूर कर दिया, करना का पुली हीघёт वेच olmayई हैं करना करना करके बालात में हमारात वालात में हमारात तूर का लेके गर्यों पैती है, हम्हाइए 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 उन्हें छोड़ दीजे पर ना हम्हाइए मेरे बहन ने तुम भारे साथ क्या घलत किया था लेकिन तुम लोगों ने मेरी बहन के साथ अन्याई किया है मैं तुम लोगों को चोड़ लए जोड़ दीजिया प्लीज छोड़ दीजिया हमाग क्या जोटे हैं इनका चेहरा देखकर मैं तुम लोग उप्छोड़ा है अब पुलीस टेशन जाकर तुम लोग अपने गलतियों को माल लो और शाम तक आकास छूड़ जाना चाहिए वरना पिर दीदी फ्रोध हां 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 अरे इतना अच्छा जग तोड़ दिया पनोदी कहीं के पनोदी जाओ अच्छा चाहरो तेमा मा मा ने ला रहा भाभी ओ तुम आई हो मुझे लगा कोई भिखारी आया हां बच्चों को ऐसे पालते हैं क्या शर्म नहीं आती तुम्हें मा पर ही तो जाते हैं बच्चे जरहालत तो देखो इसकी परिस्थिती ऐसी आ है भाभी वह पुलिस स्टेशन में है उसने जो किया होगा उसका परिड़ाम भुगत रहा है इसमें हम क्या कर सकते हैं वह कैसे हैं क्या आप नहीं जानती है तीन करोड़ जब तक नहीं भरेंगे वह पाहर नहीं आएंगे बैस भाहिया से बात करूंगी और तीन करोड़ भ गरस्फर्में कदम रखा तुम्हारा पती जेल में चला गया अरब हमारे खर में चली आई हो पता नहीं हमारे साथ क्या होगा और आपकर ऑब करना चाहेगी क्या वागवान करें मेरे बैयां सो साल जीए मेरे मैके का दीपक हमें सजलता रहें तो पर कियो आइँ हो यहाँ नंदू, तुम रहने दो मैं बात करती हूँ देखो बेटी, लड़की की शादी करवा के भेजने के बाद दुख हो या सुख हो, मौत हो या जिन्दगी हो सब ससुराल में ही होना चाहिए शादी के बाद दो बच्चे होने के बाद माइका, भाया, मुसीबत इन बातों की लंबे लिस्ट बना कर लेकर आओगी तो तुमारे भाया के संस्कारों का क्या होगा अभी-अभी तो इनकी जिन्दगी शिरू हुई है अब तुम यहां आकर फिर से मुसीबत खड़ी मत करो अगर यह बात सच है, तो जिस रास्ते से आई हो, वहीं से चली जाओ इतना ही नहीं, कोट में जो तुम्हारे पती को छुड़वाने के लिए तीन करोड़ भरने है उसके बारे में तुम अपने भाया को बताना तक नहीं ठीक है भावी, नहीं बताओंगी आज मेरा जनम दिन है, जाखी का तेवहार भी है, भाया के आने के बाद राखी बांद कर चली जाओंगी मैं क्यों, राखी नहीं बांदोगी तो मर जाओगी क्या बश्चपन से लेकर आज तक मैं भाया को राखी बांदे बिना नहीं रही हूँ इन्हें थोड़ा सा खाना किला दो इनके खाने के बार चली जाओंगी बच्चे हैं यह सोचकर दया मत दिखाना खाने के बहाने इसके भाईया की आने तक यहीं रुकने का प्लैन बनाया होगा पहले ही पनुती लगी हुई है एई इज़त से बोल रही हूँ तुम्हारे भाईया की आने से पहले इन्हें लेकर यहां से चली जाओ चलती हूँ भाभी बस बच्चों को थोड़ा सा खाना मन जाता है आज के बाद अपने भाईया से मत मिलना और अपनी इस खालत के बारे में उन्हें मत बताना तुम्हें अपने भाईया की कसम है लक्ष्मी इतना कुछ सुनने के बाद भी यही खड़ी है शरम नाम की चीज है या नहीं यह तो वह है जो बातों से नहीं मानते लात उसी समझाना हुआ अरे लक्ष्मी जी यह सब क्या है इस हाथों से आपने कितने लोगों को खाना खिलाया होगा और आज लोगों के साबने अपने बच्चों के खाने के लिए फैला रही है असल में उस बुल्डी ने जब से इस घर में कदम रखा इस घर की शांती खत्म हो गई है लक्ष्मी जी मेरे घर चलिया आप मैं खिलाओंगा सब को चलो बेटा चलो बेटा आजो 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 गोदी में आजा खाने पो ठाजो गुति राजो जाजो आजू आजो कि अजए हैं बहा हुई है। कर दो दो आप आप अरे जली गैंगे अच्छा में आप अपने अथों से खिलाद हूँ पेर भर के खाना विटा यह सब क्या है क्यों रे मैं सुखी रहूं यह तुझे पसंद नहीं है इसे यहां लाकर क्यों रखा है और तू पती जेल में सर रहा है इसकी फिक्र नहीं है तेरे भाईया परिशान है इसकी फिक्र नहीं है तुझे और तेरे बच्चों को बस खाने के लिए चाहिए बच्चे भूख के मारे तरप रहे थे इसलिए देखा नहीं गया मुझसे बच्चों से हमें प्यार नहीं है तो तुम्हें किस लिए हैं यह क्या तेरे बच्चे है या फेर बच्चों के पैदा होने के बाद इन्हें तुमने रख लिया इस खर में एक नौकर की आउकात है तुम्हारी और मेरे बॉसी पर हाथ उठा रहे हो तुम पाइसी औरत के उपर हाथ नहीं उठाना चाहिए बलकि ऐसी औरत को तो काट करके रख देना हो चाहिए काट तुगा तुछ अजी मत मारो पर लक्षमी जी मैं इस औरत को काट के रख देना अस्च कह रहा हूं चोड़ दो ने चोड़ दो इस देवी का चेहरा देख कर तुम्हें छोड़ रहा हूं वर्दा मैं तुम्हें मा कह एकाँ नहीं चाहिए मा चलो चलो आज ज़िए चलो बिदा चलो हज बंट बंसी लगा हूह हूह मा ना मा मेरा सेल घुम रहा है मा बेटा अड़ा आधो ना प्या प्यांटा प्या अगा नहीं कुण मैं करो मैं इंघ्धू प्याइंटा इस जो करते हैं मेटा आखे खुल मेटा आखे खुल थोड़ोसा थोड़ोसा पानी पीले मेटा राचा राचा वट पेटा माँ मेरा पच्छा माँ भूग लग रही है माँ मुझे भी भूग लग लग रही है माँ नंदू लगता है तुम्हारे पती आ अगए लक्षमी देनलक्षमी लक्षमी अभ लक्षमी यहां आई है क्या आई थी आई थी हमारे घर पर हमारी ली नहीं शिवा जी के घर इस पवित्र खून पर तुम लोग इंसाम लगा रही हो बहुत पुरा हुआ बहुत पुरा हुआ बहुत मुझे शामा कर दीजिए क्या बात है पता मुसीबत में बैन बच्चों को लेकर मेरे घार आई थी इन लोगों ने उसे धक के मार कर निकाल दिया बच्चों ने भूख लगी है कहा तो मैं अपने घर खाना खिलाने ले गया पहला निवाला मूँ बे भी ने गया था इन्होंने खाने पर नात मार दी कोई भी औरत मुसीबत में होगी तो उसे भगवान याद नहीं आता मैं का ही याद आता है मेरी बहन में यह सोचा होगा कि अपने भाई के पास आने से उसके सारे कश्ट दूर हो जाएंगे ऐसी हालत में तुम लोगोंने मेरी बहन को भगा दिया हरे तुम लोग इंसान हो क्या भूख भूख करने वाले बांसूमों को तुमने एक निवाला तक नहीं दिया और जब वो खाना खा रहे थे तो उन्हें लात मारा कैसी हो रहत हो तुम आखिर क्यों है ऐसा क्या हो गया जाने बिना उसने तुम्हें इस घर का महरानी बना दिया यह गलती हो उसकी तुम जो खाना खा रही हो जो कपड़े पहन रही हो जो जिन्दगी जी रही हो वो सब सब मेरी बहन की दीवी भीक है नहीं सजा है आपके कुछ भी करने पर मैं चुप चाप बैटूंगी लाखों रुपए उस पर लुटाने पर भी मैं चुप चाप बैठी देखती रहूंगी इसलिए मुझे इस घर की महरानी बना दिया उसने करो अच्छाई करने पर भी उसमें बुराई ढूंडने वाले तुम्हारे जैसे लोग किसी की महांता क्या जान पाएंगे जानने की हमारे पूरे परिवार को बर्बाद करने के लिए इसमें हमारे घर में कदम रखाए ये भी मुझे पता है मैं मैं ऐसा क्यों करूंगी चुप हो जाओ तुम हमारे साथ इतना करने के बाद भी पता है मैं तुम्हें क्यों छोड़ रहा हूं क्योंकि तुम एक औरत हो और मेर कि अपनी बेहन को प्यार करता है ये नहीं पता लेकिन बेहन को प्यार करने वाला व्यक्ति अपनी बीवी को जरूर प्यार करता है ये मुझे पता है हर भाई चाहता है कि उसकी बेहन ससुराल में खुशी-खुशी रहे और इसलिए जब उसके घर में लड़की आती है तो उस जिस घर से मेरी बेहन को निकाल दिया गया है अब उस घर में मैं एक पल भी एक पल भी नहीं रहूंगा याद रखना अगर मेरी बेहन को कुछ भी हुआ ना तुम्मा डालूंगा बेटी नंदू मा पापा की पास चल देना मा हाँ मा बहुत भूक लगी है पापा के पास जाएंगे तो खाना मिलेगा बच्चों से हमें प्यार नहीं है तो तुम्हें किस लिए है यह क्या तुम्हारे बच्चे हैं आज के बाद अपने भाईया से मत मिलना और अपनी इस हालत के बारे में उन्हें मत बताना तुम्हें अपने भाईया की कसम है लक्षपी मा कुछ बोलो ना पापा के पास चलें क्या मा हाँ मा हमें बहुत भूग भी लगी है ठीक है चलते हैं पर पापा तो बहुत दूर है यहाँ पास में ही नाना जी का घर है वहां जाएंगे न तो तुम्हें पेट भरके खाना मिलेगा वहाँ पर कोई हमें मारेगा तो नहीं न मा मारने वाला गाली देने वाला वहाँ कोई नहीं होगा बिटा तो पर चलते हैं न मा चलो मा ये घर नहीं है ये तो खुवा है कोई के नीचे ही नाना जी का घर है वहां जाएंगे ना हम पर कभी कोई मसीबत नहीं आएगी तो पहले मैं जाओंगी नहीं नहीं पहले मैं तुम दोनों मुझे छोड़कर जाओगे क्या हम सब साथ नहीं चलते ही ना माँ कि अचाओज़कर चलते ही च।म पते ही से लग़करे पास Corinne हम फमढा़कर जाएंगी नहीं पviंदोफ़कर में में जाएंगे य।! कि एक हो एगे ही! कर दो! कर दो झाल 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 लक्ष्मी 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 अच्छा जी मेरे लक्ष्मी मेरे लट्ली बेटा अरे उट्जा देखो तुम्हारा मामा आया है अपने मामा से बात करो मेरे बच्चो ए बेटी उट जा अरे उटो तुम्हें पेट बरके खाना दूगो मेरे बच्चो उट जा ए बेटा करें दुनिया में मैं चाहे कहीं भी चली जाओ जडम दिन पर मेरे भॐया के पास ही आउंगी उनसे महंदी लगवाओंगी जिस दिन भॐया से नहीं लगवा पाई या उन्हें राख ही नहीं बान पाई तो वो मेरी सिंदिकी का अंख्री दिन होगा लक्षमी अगर तुम जिन्दा रहोगी तो यह तुम्हारा यह भाई जिन्दा रहेगा मेरी बेर यह बात तुम भूल गई ना लक्षमी जिन्दन बेटा भेटा भई क्या हुए भाया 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 mismos हुराँ जचचने झाल झाल इस दुनिया में हर कोई जनम लेता है और मौत के साथ सभी जुदा भी हो जाते है ये भाई बहन जनम के साथ एक दूसरे से मिले और मरने के बाद भी एक दूसरे से मिल गए झाल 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 झाल